Hey guys, welcome again in Quality Achiever classes. आज मैं जो हूँ कि आपको रूसी क्रांति के विषय में बताने जा रहा हूँ, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है क्लास नाइन के इतिहास से। एक बच्चे ने मुझे कहा था कि आप पढ़ाओ, लेकिन मुझे कम समय मिलने के कारण मैं ज़्यादा समय नहीं दे पा रहा हूँ, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको सारा वीडियोस प्रोवाइड करा दूँ और जल्द से जल्द मैं ये कर भी दूँगा। तो फ्रेंड्स, रूसी क्रांति के विषय में आप जानो तो ये देखिए, यूरोप का सबसे पिछड़े औद्योगिक देश में से एक रूस, यह समीकरण उलट उलट गया कि 1917 में अक्टूबर क्रांति के जरिए रूस का सत्ता पर समाजवादियों ने कब्जा कर लिया। तो मैंने इससे पहले वाला जो वीडियो था उसमें मैंने उदारवादी और जो है आपको समाजवादी तथा तथा रेडिकल रेडिकल के विषय में मैंने बताया था। तो वहाँ पे आप इससे पहले आप जाके उसे देख लेना ताकि ये आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो क्या हुआ कि फरवरी 1917 में जो है राजशाही के पतन और अक्टूबर की घटनाओं को ही अक्टूबर क्रांति कहा जाने लगा। यानी कि अक्टूबर की घटना जो हुई थी 1917 में, उसी को अक्टूबर क्रांति कहा जाता है। उस, उसके बाद जो है रूसी क्रांति 1914 ईस्वी में हुई थी, जो कि रूस क्या है, रूस और इसके पूरा साम्राज्य पर जोर निकोलस द्वितीय का शासन था और उसके मॉस्को के आसपास, मतलब कि मॉस्को के आसपास क्या हुआ वाले क्षेत्र में भू क्षेत्र के अलावा आज भी फिनलैंड, लातविया, लाथुआनिया, एस्टोनिया और पोलैंड, यूक्रेन व बेलारूस के कुछ हिस्से रूस साम्राज्य के अंग थे, रूसी साम्राज्य के महत्वपूर्ण अंग थे। और फ्रेंड्स, बहुत ही इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसमें जो साम्राज्य था इसमें कुछ त्रुटियां था, कुछ गलतियां था, उसको दूर करने के लिए जो है बहुत ही कोशिश किया गया। यह साम्राज्य जो है प्रशांत महासागर तक फैला हुआ था और आज के मध्य एशियाई क्षेत्र के साथ साथ जॉर्जिया, आर्मेनिया व अजरबैजान भी इसी साम्राज्य के अंतर्गत आते हैं। रूस के ग्रीक ऑर्थोडॉक्स चर्च से उपजी शाखा रूसी ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी को मानने के लिए वाले बहुमत। आपको पता है कि किस तरह से जो है कि पहले धर्म को अलग-अलग धर्मों को पालन करने के लिए जोर ज़बरदस्ती किया जाता था, लेकिन क्या आपको ये भी पता होना चाहिए कि सभी लोग को स्वतंत्र हैं कि वो किस धर्म का पालन करें। लेकिन बहुत ज़्यादा समस्या होती थी पुराने समय में। यह आप देख सकते हो मैप में रूसी क्रांति, रूसी साम्राज्य कहाँ है, जर्मनी, फ्रांस, स्विट्जरलैंड। एक बात मैं बताना चाह रहा हूँ फ्रेंड्स कि आप हिस्ट्री पर हो या ज्योग्राफी पर हो, लेकिन मैप जो है एटलस ज़रूर अपने साथ रखो। एटलस रखने से फ़ायदा ये होगा फ्रेंड्स कि आप पिक्चर के माध्यम से आराम से सारा चीज़ सीखते जाओगे और सारे चीज़ को अच्छे से कंप्लीट भी करते जाओगे। इस चीज़ के विषय में आप ज़रूर सोचना, ओके। आगे मैं चलता हूँ। आगे देखो कि अर्थव्यवस्था और समाज, आपको पता है अर्थव्यवस्था का मतलब क्या होता है और समाज का मतलब क्या होता है। तो अर्थव्यवस्था क्या होता है कि एक ऐसी व्यवस्था जिसके अंतर्गत मतलब कि तीन क्षेत्र होते हैं, जैसे प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। भारत के अनुसार मैं बता रहा हूँ। तो इसमें क्या होता है, कृषि, विनियोग, सेवा, सारे सारे चीज़ों को बांटा गया है और जिससे कि अर्थ मतलब कि पूरा व्यवसाय चलता है, पूरा देश का एक सिस्टम चलता है, रुपया पैसा का सारा जो है कि कारोबार इसी के माध्यम से होता है अर्थव्यवस्था के अंतर्गत। और समाज तो आप जान ही रहे हो, सैकड़ों परिवारों या हजारों परिवारों से समाज का निर्माण होता है। अब बीसवीं सदी के शुरुआत में क्या हुआ था, रूस की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा खेती बाड़ी से जुड़ गया था और उसके बाद रूसी साम्राज्य का लगभग पचासी प्रतिशत जनता आजीविका के लिए खेती पर निर्भर हो गए थे। और यूरोप में किसी भी देश की खेती पर आश्रित जनता का प्रतिशत इतना नहीं था। उदाहरण के तौर पर फ्रांस और जर्मनी में खेती का निर्भरता 40 से 50 प्रतिशत से ज़्यादा नहीं था। रूसी साम्राज्य के किसान अपनी ज़रूरतों के साथ साथ बाजार के लिए भी पैदावार करते थे। तो रूस में अनाज का बड़ा निर्यातक देश था। अब देखिए 1890 के दशक में चालू हुआ था क्या, बहुत सारे कारखाने भी चालू हुए थे, रेल नेटवर्क को फैलाया भी गया था इसी के दौरान। सन 1900 तक कुछ इलाकों में कारीगरों और कारखाने मजदूरों की संख्या भी लगभग बराबर हो गई थी। ज़्यादातर ज़्यादातर कारखाने उद्योगपति के निजी कंपनी के मतलब संपत्ति के अंतर्गत आते थे। और फ्रेंड्स यहाँ देखिए आप दिया हुआ है कि मजदूरों को न्यूनतम वेतन मिलता मिल रहे थे और काम का पाली के घंटे निश्चित हो, इस बात का ध्यान रखना सरकारी विभाग का बड़ी फैक्ट्री पर नज़र रखते थे। लेकिन फैक्ट्री इंस्पेक्टर भी नियमों का उल्लंघन पर रोक पाने के नाकामयाब थे। और फ्रेंड्स क्या है, पंद्रह से बीस घंटे यानी दस से बारह पालियों में काम करते थे। आप सोच लीजिए कितना ज़्यादा काम करना पड़ता था पहले के समय में। अभी तो आठ घंटा का शिफ्ट चलता है कोई भी काम में आपका, तो परेशानी कम होती है। अगर ओवर करना है तो ये आपकी मन मर्जी पे है। और 1914 के फैक्ट्री में मजदूरों में खेत औरतों की संख्या इकतीस प्रतिशत थी, लेकिन उन्हें पुरुष मजदूरों के मुकाबले कम वेतन मिलता था। ये होता था, जान लीजिए आप। उसके बाद है नौकरी, मतलब कि क्या होता था कि विभेदों के बावजूद जब किसी को नौकरी से निकाल दिया जाता था तो उन्हें मालिक का कोई शिकायत होती थी तो मजदूर एकजुट होकर हड़ताल भी कर देते थे। तो उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ संतानवे के बीच कपड़ा उद्योग में जो है आपका 1902 में क्या हुआ, कपड़ा उद्योग में 1902 धातु धातु उद्योग में ऐसी हड़ताल काफ़ी बड़ी संख्या में आयोजित होने लगा। और हड़ताल तो आप जानिए रहे हो कि आपकी परेशानी को अगर मालिक नहीं सुन रहा है तो एक यूनियन होता है तो वो यूनियन जो है सारे लोगों के सहमति से एक हड़ताल का आयोजन करता है, जिससे वह चाहता है कि उसकी बातों को मानवाई जाए। और तो इस तरह से हड़ताल किया जाता है। तो 1905 में तो पूरा रूस में ही ऐसी घटना घटने लगी, तो बहुत वृहद रूप से ऐसा होने लगा। और फिर फ्रेंड्स यहाँ साइड में देखो एक पॉइंट्स दिया हुआ है कि उस समय में समाजवाद कार्यकर्ता अलेक्जेंडर सल्पिन्यूकोव वक्ता से पता चला है कि बैठक कैसी आयोजित की जाती थी। तो आपको पता है बैठक तो नॉर्मली जो है अध्यक्ष की उपस्थिति में ही की जाती है। ओके फ्रेंड्स, और देखिए उन्नीस फिर क्या है रूस में समाजवाद, तो समाजवाद में मैंने आपको बताया ही है समाजवाद में होता क्या था। तो समाजवाद में यही होता था फ्रेंड्स कि जो है नॉर्मली समाजवाद में जो है 1914 ईस्वी से पहले, मतलब समाजवाद में समाज को ज़्यादा वैल्यू दिया जाता है, लोगों की ज़रूरत के आधार पर उसे जो है कि धन अर्जन करने की अनुमति होती है। यानी कि यहाँ पे पूंजीवादी सोच विचारधारा जो है अवेलेबल नहीं है। मैं आपको एक वीडियो बना दूँगा जिसमें समाजवादी, साम्यवादी, उदारवादी, मिश्रित अर्थव्यवस्था सारे चीज़ को मैं क्लियर कर दूँगा। पर आप जो है पिछला वीडियो एक बार ज़रूर देख लेना, तो आई थिंक कि 80% तो आपका क्लियर हो ही जाएगा अगर आप ध्यान से एक दो बार सुन लो तो। तो इस तरह से होता था। 1900 देखिए 1900 में क्या हुआ, उन्होंने मतलब कि तरह तरह के पार्टी का गठन किया जिसका नाम सोशलिस्ट रे, रिवोल्यूशनरी पार्टी भी था। तो पार्टी का गठन तो होगा ही, अगर आपका देखिए गुट निर्माण करना है तो उसका एक संगठन होता है, तो उसका नामांकन तो होता ही है। तो इस तरह पार्टी तरह तरह के जो है कि क्या तरह तरह के मांगों को लेकर आ रही थी। सामाजिक लोकतंत्रवादी खेमा समाजवादी क्रांतिकारियों से सहमत नहीं थे। लेनिन का मानना था कि किसानों में एकजुट नहीं था, वे बटे हुए थे। कुछ किसान गरीब थे तो कुछ अमीर थे, कुछ मजदूरी करते थे तो कुछ पूंजीपति थे, तो कुछ नौकरी करते थे। तो इस तरह से विभेद था। तो संगठित रणनीति का सवाल पर पार्टी के गहरे मतभेद थे। व्लादिमीर लेनिन ने क्या सोचते थे कि जार शासित रूस जैसे दमनकारी समाज में पार्टी अत्यंत अनुशासित होनी चाहिए। अगर अनुशासित नहीं होगी तो आप सोच लो कैसे पूरा मतलब कि शासन मतलब पूरा व्यवस्था पर अपना जो है कि नियंत्रण कायम रख पाएगी। तो इसके लिए उसको जरूर जरूरी था कि वह इस तरह के कार्य को करे। और फ्रेंड्स देखिए उथल पुथल का समय कब आया, 1905 की क्रांति में। रूस का निरंकुश राजशाही था। अब जो है कि यूरोपीय शासकों के विपरीत बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में ही जरा जार राष्ट्रीय संघ संसद के अधीन नहीं था। उत्तरवादियों ने क्या किया? उदारवादियों ने इस स्थिति को खत्म करने के लिए बड़े पैमाने में मुहिम चलाई। लेकिन क्या हुआ फ्रेंड, 1905 में क्रांति के दौरान उन्होंने संविधान की रचना के लिए सोशल डेमोक्रेटिव और समाजवादी क्रांतिकारी के साथ मिलकर किसानों और जो है मजदूरों के बीच काफ़ी काम किए, लेकिन इसका परिणाम कुछ सामने भी आया फ्रेंड्स। 1904 में साल बहुत बुरा रहा क्योंकि यहाँ पे वास्तविक वेतन में 20 परसेंट तक की गिरावट आ गई थी फ्रेंड्स। तो आप सोचिए कि कितना ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ रही होगी। इसी दौरान क्या हुआ, पादरी गोपेन गोपेन के नेतृत्व में क्या हुआ, मजदूरों का एक जुलूस विंटर पैलेस के सामने पहुँचा तो आ, पुलिस और कॉक्शन ने मजदूरी पर हमला बोल दिया और इस घटना में 100 से ज़्यादा मजदूर मारे गए और 300 घायल हो गए। तो इस तरह से बहुत बहुत समस्या आ गई। जब नागरिक स्वतंत्र के अभाव में विरोध करते हुए जो है विद्यार्थी अपनी कक्षाओं का बहिष्कृत करने लगे तो विश्वविद्यालय भी बंद हो गया और वकील, इंजीनियर, डॉक्टर और अन्य मध्यवर्गीय का, कारीगरों ने संविधान सभा का गठन करने की मांग के लिए union of union of unions की स्थापना की, यूनियन ऑफ यूनियंस की स्थापना की। 1905 की क्रांति के दौरान जार ने एक निर्वाचित परामर्शदाता संसद या ड्यूमा ड्यूमा का गठन किया। इस तरह से बहुत तरह तरह के चीज करने जाने लगे और बदलाव भी होने लगा और मतदाता मतदान की प्रक्रिया भी कानूनन रूप से चालू कर दी गई। और देखिए पहला विश्व युद्ध और रूसी साम्राज्य का क्या योगदान रहा। 1914 से 18 में आपको पता है कि प्रथम विश्व युद्ध चला था और दूसरा उनचालीस से 45 तक चला था। तो आपको पता होना चाहिए इसमें जर्मनी जो था, मतलब रूसी, सॉरी रूसी साम्राज्य का भी एक अहम भूमिका थी। तो इसमें क्या था फ्रेंड्स कि दूसरे खेमे में फ्रांस जो है, ब्रिटेन व रूसी थे, मतलब कि पहले खेमे में कौन थे? एक खेमे में जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की थे और दूसरे खेमे में फ्रांस, ब्रिटेन व रूस था। इन सभी देशों के पास विशाल वैश्विक साम्राज्य थे, इसलिए यूरोप के साथ साथ यह युद्ध यूरोप से बाहर फैल गया। इसी युद्ध का पहला विश्व युद्ध कहा जाता है। इस युद्ध में शुरू में रूसियों ने काफ़ी समर्थन किया था, जनता ने जार का साथ दिया था। इस तरह से प्रथम विश्व युद्ध में क्या हुआ था, पूर्वी मोर्चे पर चल रही लड़ाई पश्चिमी मोर्चे की लड़ाई से भिन्न थी। और देखिए कि 1914 से 16 के बीच जर्मनी, ऑस्ट्रिया और रूसी सेनाओं के भारी पराजय हुई और जो है 1917 तक 70 लाख लोग मारे गए थे। बताइए इतना बड़ा बृहद युद्ध हुआ था। उसके बाद तीस तीस लाख से ज़्यादा लोग शरणार्थी हो गए थे। इस हालत ने सरकार और जार दोनों को अलोकप्रिय बना दिया था। सिपाही भी युद्ध से तंग आ चुके थे, अब वह लड़ना नहीं चाहते थे। इस तरह से देखिए किस तरह का समस्या क्रिएट हो गया था प्रथम विश्व युद्ध में। कुत्ते भी इस आराम से सोए हुए हैं। तो आपको समझ में आ रहा है कि सोलह, उन्नीस सौ सोलह तक रेलवे लाइन भी टूट गया था। अच्छी सेहत वाले मर्दों को युद्ध में झोंक दिया जाता था। फिर मजदूरों से कमी पड़ने लगी और जो है बहुत ज़्यादा सुविधाएँ, वर्कशॉप ठप पड़ गई। 1916 के सर्दियों तक रोटी की दुकान पर भी अक्सर दंगे होने लगे थे। तो फ्रेंड्स, ये थे आपके रूसी क्रांति के कुछ परिणाम और प्रभाव और समाजवाद के कुछ रूल्स, मतलब कि उसके प्रभाव। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए। मैं इस चैप्टर का अगला पार्ट जो है जल्द ही लाऊंगा। You must watch my all videos. So आपको मैं ये कहना चाहता हूँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, ताकि हर वीडियो टाइम टू टाइम आपको मिलती रहे। Okay friends, thank you so much, bye bye.